Life consists not in holding good cards but in playing those cards you hold well. ये ट्विटर बायोग्राफी मैं देख रहा हूँ किसकी? Avani lekhara. देखिए आज सुबह से आप सब ने ये नाम ज़रूर सुना होगा। Avani lekhara पहली इंडियन वुमन बनी है जिन्होंने ओलंपिक या पैरा ओलंपिक इवेंट में गोल्ड मेडल जीता है। देखिए आज सुबह से ये मैसेजेस फ्लैश हो रहे थे अलग-अलग ग्रुप्स में, न्यूज़ चैनल्स पे ये नाम बहुत बार बार आ रहा था। और साथ ही साथ मेरे लिए और खुशी की बात, देखिए हम सबके लिए हिंदुस्तानी होने के नाते थी ही, मेरे लिए और खुशी की बात ये थी कि मेरे एम एन I T group जितने भी हैं हमारे कॉलेज के, वहाँ ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा हाईलाइट होके आ रही है। क्यों आ रही है? क्योंकि Avani lekhara के जो फादर हैं मिस्टर प्रवीण लेखरा, वो हमारे सीनियर हैं 94 बैच के एम एन I T के, और अभी एक आर ए एस ऑफिसर हैं राजस्थान गवर्नमेंट के अंदर। तो अवनी की जब ये पूरी डिटेल्स आई, अवनी का नाम हमारे लिए नया नहीं था, हम पहले भी इनके बारे में सुन चुके थे, बट एक गोल्ड मेडल जीतना एक बहुत बड़ी बात थी। फिर देखिए आज मैं बहुत एक्सप्लोर कर रहा था इनके बारे में, और ये जो बायोग्राफी मैंने देखी, देखिए ये जो चीज़ है, ये आप जो स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं किसी भी एग्ज़ाम के लिए, लाइफ में किसी भी चैलेंज के लिए, देखिए हमेशा लोग बहुत क्रिप करते रहते हैं कि हमारे पास इतनी अच्छी हमारी कैलकुलेशन नहीं है, इतनी अच्छी हमारी ग्रास्पिंग पावर नहीं है। बट यार आप इतना परेशान नहीं हो, आपके पास जो नहीं है वो नहीं है। देखिए बहुत अच्छी बात है लाइफ में अच्छे कार्ड आपको मिले, that is not going to be necessary, but आपको जो कार्ड मिले हैं उनको अच्छे से खेलिए, आपकी जो स्ट्रेंथ है उनको यूज़ करिए, आपकी प्रिपरेशन में उनको यूज़ कीजिए। भगवान ने आपको भी कुछ काबिलियत दी है, हो सकता है कुछ काबिलियत आपको कम दी है जो आपको लग रहा है, बट कुछ और भी चीज़ें होंगी जो आपको बेटर दी हैं, तो try to make of them. आप अवनी की स्टोरी देखिए, इनकी स्टोरी देखेंगे, मतलब it is really really inspiring. देखिए मतलब इनकी स्टोरी अब मैं आपको पूरी शॉर्ट में बताऊं, वैसे तो आप पूरे न्यूज़ चैनल्स वगैरह में देखेंगे। अवनी मात्र 12 साल की थी, 11 साल की, 12 साल भी नहीं, 11 साल की थी ये 2012 के अंदर, जब ये अपने फादर के साथ, अ, धौलपुर और जयपुर के बीच में कार से जा रहे थे और इनके कार का एक्सीडेंट हुआ, और उस एक्सीडेंट से ये 3 महीने तक हॉस्पिटल में रही, बहुत सारे ट्रीटमेंट्स हुए, बट उसके बाद भी रिज़ल्ट नहीं निकला, और उसके बाद भी अब अपनी लेग्स पे खुद से खड़े होने की स्थिति में नहीं रही। और उसके बाद ये 2 साल तक स्कूल्स भी नहीं जा पाई, कोई स्कूल wheelchair पे इन्हें लेने को रेडी नहीं था, बहुत परेशान रही, डिप्रेशन तक में चली गई। बट तब इनको सहारा दिया इनके फादर ने, इन्हें एक बायोग्राफी ला के दी, a shot at history, the biography of Abhinav Bindra, और उससे ये बहुत ज़्यादा मोटिवेट हुई। और फिर 2015 में इन्होंने आर्चरी और शूटिंग दोनों को ट्राई करना शुरू किया और शूटिंग में इनका मन लगा, और उसके बाद इन्होंने एक कंपटीशन में गोल्ड जीता, और उसके बाद तो गोल्ड जीतने की झड़ी लगा दी। और उसका परिणाम आपको आज दिख रहा है कि आज टोक्यो में paralympics गोल्ड में 10 मीटर राइफल शूटिंग में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। तो देखिए ये एक ज़बरदस्त इंस्पायरिंग स्टोरी है, मतलब इतने ऑड्स ओवरकम कीजिए। और ये भी देखिए, ये paralympics से पहले भी कोरोना के चलते इनको प्रैक्टिस करने के लिए प्रॉपर जगह नहीं मिल रही थी, अपने फिटनेस शेड्यूल को मेंटेन करना मुश्किल था, उसके बाद भी इन्होंने रखा। इनका इंटरव्यू भी मैं कहीं देख रहा था जहाँ इन्होंने कहा था कोई बात नहीं, अभी आया है चैलेंज आया है, मुझे एक साल और मिला है बेटर प्रिपेयर करने के लिए और मैं गोल्ड ही लेके आऊँगी। एंड फाइनली उन्होंने ये पूरा किया है। तो देखिए, यही बस मुझे आज आपके साथ शेयर करना था कि आप परेशान नहीं हो यार, मतलब लाइफ इज़, लाइफ ने आपको जो दिया है उसको बेस्ट यूज़ करें। Life consist not in holding good cards but in playing those cards you hold well. I am really really impressed with this particular line on her biography. Thanks.